आखिरकार वही हुआ जिसकी हम सभी को उम्मीद थी सागताफ्री का दोरे के लिए बीसीसियाई ने टेस्ट टीम के एलान के साथ ही ये भी एलान कर दिया है कि अब वंडे क्रिकेट में रोहित सर्मा कप्तान होंगी दरसल ब्राट कोहिली ने पहले ही टी-20 क्रिकेट की कप्तानी छोड़ दी थी अब वो वंडे क्रिकेट में भी कप्तान नहीं रहेंगे ब्राट कोहिली की कप्तानी जाने के बाद भारत के पूर्व कप्तान महिंदर सिंग धोनी का एक बड़ा बयान आया है धोनी ने ब्राट कोहिली की कप्तानी में टीम इंडिया की जम कर पिरसंसा की थी आपको बता दें धोनी की कप्तानी छोड़ने के बाद ही ब्राट कोहिली को भारती टीम का कप्तान बनाया गया था वैसे तो ब्राट कोईली के रिकौर्ट से सांदार है और इसी बारे में महिंदर सिंग्धोनी ने चर्चा की उन्होंने कहा कि ब्राट कोईली ने अपनी कफटानी में टीम इंडिया को कई बार जीत दिलाई है हाला कि अब रोहित सर्मा भारतिय टीम के कफटान होंगे और उमीद की जा शकती है कि भार्दियर टिम भी इसी तरह का प्रदर्सन प्र्दर्सन रोहित सर्मा की कप्तानी में करेगी आपकी राय में क्या ब्राट कोहईली को वन्डे कुरकेट से कप्तानी से हटानी का फ्यसला सही है आप अपनी राय नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और सेयर करना ना वोगा